पूर्णिया नगर निगम वार्ड संख्या 31 स्थित पासवान टोला बीते सैंतीस सालों से विकास की बाट जो रहा है। इस इलाके में उन्नीस के भीषण सैलाब के बाद कोई झांकने तक नहीं आया। करीब पाँच हजार की आबादी वाले इस मोहल्ले में विकास के नाम पर सिर्फ बिजली के खंभे और चंद लाइटें हैं। लगभग 50 घर इस वक्त बारिश के पानी से आधा डूबा हुआ है। सड़क के नाम पर कच्ची ईंट के टुकड़े और सिकुड़े हुए गली दिखती है। वार्ड के लोगों ने समाजवादी जितेंद्र यादव को अपने वार्ड बुलाया और इलाके का दयनीय स्थिति से रूबरू कराया है। स्थानीय सैकड़ों लोगों ने जितेंद्र यादव का स्वागत किया और उन्हें अपने मोहल्ले के विकास के लिए अपील किया। वार्ड की दयनीय स्थिति को देखकर जितेंद्र यादव ने मोहल्ले वालों को भरोसा दिलाया है कि जल्द ही महापौर विभा कुमारी को इन समस्याओं से अवगत कराएंगे और मोहल्ले में तत्काल पेवर ब्लॉक डालकर सड़क निर्माण कराएंगे और आने वाले वर्ष में आम वार्डों की तरह इस वार्ड में भी विकास होगा। जितेंद्र यादव ने कहा कि इस मोहल्ले की स्थिति के बारे में स्थानीय प्रतिनिधि से लेकर विधायकों तक को जानकारी दी गई है। सैंतीस सालों से यहाँ की समस्याओं को कोई देखने तक नहीं आया है। जितेंद्र यादव ने कहा है कि पांच हजार आबादी वाले इस इलाकों की समस्याओं को वो जल्द ही दूर करने की कोशिश करेंगे। महापौर प्रतिनिधि साह जितेंद्र यादव रविवार को क्षेत्र भ्रमण के क्रम में वार्ड नंबर 31 रामबाग पहुंचे थे, जहां स्थानीय लोगों द्वारा सड़क एवं नाला की समस्याओं से उन्हें अवगत कराया गया है। इस समस्या से उन्होंने महापौर विभा कुमारी को अवगत कराया। वार्ड नंबर 31 रामबाग पासवान टोला के लोगों ने महापौर विभा कुमारी के सड़क एवं लाइट की समस्या को दूर करने की मांग की थी। रविवार को नगर भ्रमण के दौरान समाज सेवी जितेंद्र यादव ने रामबाग पहुंचकर स्थल का जायजा लिया और लोगों को समस्याओं से रूबरू हुए। इस दौरान स्थानीय लोगों ने काफी गर्मजोशी से उनका स्वागत भी किया है। उन्होंने महापौर की बात करने से स्थानीय लोगों को दो दिन के अंदर में सभी खराब पड़े लाइटों की मरम्मत और भरोसा दिलाया कि वो जल्द ही सड़क का भी निर्माण कर देंगे। इस संबंध में महापौर विभा कुमारी ने कहा है कि वार्ड नंबर 31 के लोग द्वारा सड़क निर्माण की मांग की गई थी, साथ ही खराब पड़े लाइटों को ठीक करने एवं नई लाइट लगाने की भी मांग की जा रही है। स्थानीय लोगों की मांग को देखते हुए आज समाजसेवी जितेंद्र यादव ने रामबाग में पहुंचकर जायजा लिया तथा वास्तु स्थिति में अवगत कराया गया। रामबाग में खराब लाइटों की मरम्मत दो दिनों में करने का निर्देश संबंधित अधिकारियों को दे दी गई है। जल्द ही सड़क का निर्माण भी करवा दिया जाएगा।
का, काफ़ी दिनों से अभी जो हम इकतीस नंबर वार्ड से पासवान टोला में हैं हम लोग अभी पिंक सिटी के सामने। तो काफ़ी दिनों से इन लोगों की मांग थी कि आ करके एक बार देखिए, हम लोगों के यहाँ काफ़ी सड़क का स्थिति ख़राब है, नाल पानी का जल जमाव है और लाइट का व्यवस्था नहीं है, ये सफाई का व्यवस्था के लेकर के। तो अभी हम लोग आए हैं, मेयर साहिबा तो नहीं आ सकी, उनका अभी पूजा पे, पे हैं वो नवरात्रि में, वो आएंगी इसके बाद। लेकिन हम आ कर के देखे हैं जहाँ तक अभी सॉल्यूशन हो सकता है, लाइट वाले को अभी हम बोल रहे हैं, सफाई वाले में जहाँ जहाँ दिक्कत है वो सफाई वाला आ रहा है, एनजीओ वाले को बुलाए हैं, अभी सफाई की व्यवस्था होगी। और जो काफ़ी जर्जर जो सड़क और नाले का है स्थिति, तो एक बार में तो संभव नहीं है पूरे पूरे वार्ड को करना, काहे कि हमारे पास बजट कम है, जो पैसा है जितना पैसा है उसी पैसे में हम लोग प्रायोरिटी प्राथमिकता के आधार पर काम कराने का काम कराया जा रहा है नगर निगम के द्वारा। तो हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि कम से कम इसको पेवर ब्लॉक करके जो मुख्य सड़क है, जो एक तो ये गली भी है दस फीट से कम का नगर निगम से हम लोग पेवर ब्लॉक लगाने का काम करते हैं, तो उसमें पेवर ब्लॉक लगा देंगे तो बरसात में पानी भी आएगा तो पानी माने नीचे अवशोषित करेगा। पेवर ब्लॉक से दो फायदा होता है, नाला का निकासी यहाँ पे नहीं है, जब आगे निकासी होगा तो फिर आगे रोड और ढला करके नाला और रोड बनाया जाएगा।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा? हम करेंगे क्या? और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया। अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे, अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.
Bharatiya Janata Party का सदस्य बनने के लिए आठ आठ शून्य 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 दो शून्य दो चार पर मिस्ड कॉल करें। निवेदक भारतीय जनता पार्टी बिहार।